Welcome to Learner Bee I am Shivani Chauhan. Class seventh का हिंदी का sample paper हम देख रहे हैं। सबसे पहले हम देखते हैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन जो होता है, अपठित गद्यांश। तो एक जंगल में परिजात का एक पेड़ था। देखो जो अपठित गद्यांश होता है ना, ये आपको एग्जाम में सबसे पहले सॉल्व करना होता है। जो आपको स्टार्टिंग में रीडिंग टाइम मिलता है ना, उसमें ही फटाफट से क्वेश्चंस देख लीजिए और सॉल्व कर दीजिए इसको, इससे आपका टाइम काफ़ी ज़्यादा बच जाता है। तो देखते हैं, एक जंगल में परिजात का पेड़ था। परिजात का कोई मुकाबला नहीं था। उसकी सुंदरता बेजोड़ थी, उसका रंग रूप निराला था। परिजात को भी अपने गुणों का पूरा पूरा पता था। नीले आसमान में सिर उठाए इस शान से खड़ा रहता मानो पेड़ों का सरताज हो। जब बाहर के दिन आते तो पारिजात अनगिनत नन्हे नन्हे फूलों से लग जाता, लगता मानो किसी ने आकाश से सारे तारे तोड़कर पराजित परिजात की शाखाओं पर टांग दिए हों। नन्हे फूलों से झिलमिलाता पारिजात जब सुगंध भरी पराग जंगल में बिखेरता तो जंगल नंदन बन जाता। चुंबक की तरह परिजात सबको अपनी तरफ खींचता, जिसे देखो वही परिजात की तरफ भागता। सतरंगी शाले ओढ़े चटकीली तितलियां सहेलियों के साथ झुंड का झुंड बनाकर परिजात का श्रृंगार देखने आती तथा जाते जाते फूलों को खींचकर ढेरों सारे पराग अपने साथ ले जाती। तो ये मैंने पढ़ा इसलिए मुझे बड़ा प्यारा लगा था ये पैराग्राफ जब मैंने पहले करा था। तो तो जंगल में किसका पेड़ था? तो परिजात का पेड़ था। ये हो गया करेक्ट आंसर। परिजात अपने आप को स्वयं क्या समझता था? तो पेड़ों का सरताज समझता था। इस तरीके से खड़ा होता था जैसे कि पेड़ों का सरताज हो। वह अनगिनत फूलों से कब लग जाता था? जब बहार आती थी। बहार के समय वो अनगिनत फूलों से लग जाता। तितलियां क्या करती थीं? फूलों को खींचकर ढेरों पराग साथ ले जाती थीं। इस गद्यांश का शीर्षक क्या हो सकता है? पारिजात पेड़ों का सरताज। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए फिर से अब क्या है, एक तो अपठित गद्यांश है और एक काव्यांश है। तो काव्यांश देखते हैं। गांव हो रहे शहर हमारे, बाकी सब कुछ अच्छा है। रिश्ते अब व्यापार हो रहे, बाकी सब कुछ अच्छा है। अब हमारे आपसी रिश्ते कैसे हो रहे हैं? तो व्यापार की तरह केवल लाभ को महत्व दे रहे हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, उत्पाद में बढ़त होने पर भी डैश बढ़ रहे हैं। तो देखो उत्पाद में बढ़त हो रही खेतों से खलिहानों तक, फिर भी भूखे बढ़ते जाते, बाकी सब कुछ अच्छा है। तो भूखे लोग बढ़ रहे हैं फिर भी चाहे कितनी बढ़ोतरी हो रही है। चौड़ी सड़कें, पक्की गलियां और बिजली की जगमग में दिल की दूरी बढ़ती जाती, बाकी सब कुछ अच्छा है। तो चौड़ी सड़कें, पक्की गलियां और बिजली की जगमग जगमग होने पर भी क्या कमी आ गई है? दिल की दूरी अब बढ़ती ही जा रही है।
चौपालों की मीठी बातें दूरदर्शनी संस्कृति में तीज और त्योहार खो रहे, बाकी सब कुछ अच्छा है। तो चौपाल की मीठी बातें और तीज त्योहार किस कारण खो रहे हैं? दूरदर्शन की बनावटी संस्कृति के कारण। अमन चैन के दिवस कहाँ खो गए हैं? कोर्ट कचहरी ऑफिस थाने मोटर गाड़ी अफसर से अमन चैन के दिन हारने, दिन हिराने, बाकी सब कुछ अच्छा। हिराने मतलब दूर हो रहे हैं। घर से आई जब ये पाती कि हाँ हालात बदल गई, दिल की धड़कन और बढ़ गई, बाकी सब कुछ अच्छा है। तो भाई अमन चैन के दिवस कहाँ खो गए? कोर्ट कचहरी ऑफिस थाने आदि के चक्कर में। तो ये हमने एक पद्यांश और एक काव्यांश देख लिया। नेक्स्ट देखिए व्याकरण। तो निर्देश के अनुसार उत्तर लिखिए। द्वंद्व समास वाला वाक्य पहचानो। तो इसमें से द्वंद्व समास जो है वो वाला वाक्य पहचानना है। द्वंद्व समास में डैश और या और लगा हुआ होता है। तो पहला वाला इसका जो है द्वंद्व समास है, राधा को सीना परोसना आता है। तो द्वंद्व समास जिसमें दोनों पद प्रधान होते हैं, दोनों पद ही इंपॉर्टेंट होते हैं, वो द्वंद्व समास होता है। नेक्स्ट देखिए ख, मिठाई वाला शब्द में वाला क्या है? तो वाला देखो प्रत्यय है, मिठाई मूल शब्द है और वाला प्रत्यय है। हाथ हथ शब्द का नया शब्द, इन सबसे सारे के सारे शब्द नए बन जा रहे हैं। सिंहासन का संधि विग्रह सिंह प्लस आसन। जो कभी ना मरे उसे क्या कहेंगे? उसे कहेंगे अमर। उचित वाक्यांश चुनकर वाक्यों के खाली स्थान भरिए। तो मेंढक पानी में छप से कूद गया। शोर होते ही चिड़िया फुर से उड़ी। नल बंद होने के बाद पानी की बूंद टप से चू गई। ठंडी हवा थर्र से गुजरी। जिम्मेदारियां का एक वचन होगा जिम्मेदारी। मोर शब्द का भिन्न रूप है मयूर। अब जो आपकी बुक है ना उससे लिया गया है। निम्नलिखित पठित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सही उत्तर लिखिए। तो प्रश्न क्या क्या पूछे गए हैं? पहला प्रश्न है, मोर के सिर की कलगी कैसी थी? तो मोर के सिर को कलगी और सघन ऊंची तथा चमकीली हो गई थी। तो सघन ऊंची और चमकीली थी। मोर की चोंच कैसी थी? तो चोंच अधिक बंकिम और पैनी हो गई। तो बंकिम और पैनी। उसकी ग्रीवा की क्या विशेषता थी? तो गोल आंखों में इंद्रनी को नीलाभ द्युति झलकने लगी। लंबी नील हरित ग्रीवा की हर भंगिमा में धूप चाही तरंगे उठने गिरने लगी। तो लंबी नील हरित ग्रीवा, तो क्या थी यहाँ पे ग्रीवा कैसी थी उसकी? नील हरित ग्रीवा की हर भंगिम भंगिमा में धूप चाही तरंगों का उठना गिरना, ये विशेषता थी उसकी ग्रीवा की।
रंग रहित पैरों को गर्वीली गति ने एक नई गरिमा से रंजित कर दिया। इस पंक्ति का आशय क्या है? तो देखिए, नीलकंठ की गर्वीली चाल उसके रंग रहित पैरों को नया रूप प्रदान करती थी। तो यहाँ पे इसका देखिए आंसर है। नेक्स्ट देखिए इसमें क्या है, उसकी कौन कौन सी भगिमाएं मोहक थी? तो गर्दन ऊंची करके देखना, नीची करके दाना चुगना, पानी पीना, टेढ़ी कर शब्द सुनना। तो ये यहाँ से देखिए आंसर लिया गया है। नेक्स्ट तो देखिए आगे जो हैं वो सारे के सारे आपके जो क्वेश्चंस हैं बुक के वो ही हैं। तो क्वेश्चंस देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग को इनके आंसर ज़रूर करिएगा प्रैक्टिस। मिठाई वाला अलग अलग चीज़ें क्यों बेचता था और महीनों बाद क्यों आता था? क्योंकि वो बहुत सारे एरिया में घूमता था। पापा खो गए नाटक में सबसे बुद्धिमान पात्र कौन था? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, कौवा था कि कौन था भाई, खंबा था, पेड़ था, कौन था? आंसर बताइएगा। लेखिका को नीलकंठ की कौन सी चेष्टाएं बहुत भाती थीं? तो ये आंसर तो आपको यहीं से मिल जाएगा, ढूंढ लीजिएगा या फिर आता है तो लिख दीजिए। वीर कुंवर सिंह के व्यक्तित्व की कौन कौन सी विशेषताओं ने आपको प्रभावित किया? तो भाई वो बहुत ही स्वाभिमानी थे, है ना, इस तरीके की विशेषताएं बताइएगा। मेरी माँ ने मुझे अपनी प्रसिद्धि को विनम्रता से संभालने की सीख दी, धनराज पिल्लई की किस बात का अर्थ है? तो मेरी माँ ने मतलब विनम्रता, प्रसिद्ध हो गए हो तो अकड़ू मत बनो और बिल्कुल कहते हैं ना डाउन टू अर्थ रहो। आश्रम का अनुमानित व्यय पाठ के आधार पर लिखिए कि गांधी जी छेनी हथौड़े बसूले क्यों खरीदना चाहते होंगे? क्योंकि गांधी जी ना अपना सारा काम स्वयं करना चाहते थे, वो किसी पर निर्भर नहीं रहना चाहते थे। वो ये भी चाहते थे कि आश्रम के सभी लोग भी अपना काम स्वयं करें, इसलिए वो ये सब खरीदना चाहते थे। निम्नलिखित पठित पद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सही उत्तर लिखिए। तो यहाँ पे पठित पद्यांश है और इसके आंसर्स पठित पद्यांश यानी कि जो आपकी चैप्टर की पोयम है ना, उससे ही आप लोगों को आंसर लिखने हैं। ज़रूर कमेंट बॉक्स में भी बताइएगा कमेंट करके। कवि को आंख में तिनका चले जाने पर लोगों ने क्या किया? तो आंख में तिनका, जैसे कि जो कवि है, ये तिनका चैप्टर है, इसमें पोयम है ना, इसमें यही होता है कि कवि कहता है कि जब पैरों में आता है तो हम उसका तिरस्कार करते हैं, बट वही जो तिनका है जब हमारी आंख में आता है तब हमें पता लगता है कि उसकी क्या कीमत है। ये है इसका आंसर। ऐंठ बेचारी दबे पाँव भागी, इसका क्या अर्थ है? तो घमंड चूर होना। कठपुतली कविता की रचना किसने की है? और देखिए सारी की सारी कविता जो हैं उनके कवि आप लोगों को याद करने हैं, ये हमें यहाँ से समझ में आता है क्योंकि पूछे गए हैं। पूरक पुस्तक जो है उसमें कौन कौन से हैं देखिए, द्रौपदी किस देश की राजकुमारी थी और उनके पिता कौन थे? तो कहाँ की थी? पांचाल की थी, है ना। इंद्रप्रस्थ का दूसरा नाम क्या था और इंद्रप्रस्थ का अंतिम राजा कौन था, ये भी बताइएगा।
भीम को बगीचे के बीच कौन लेटा मिला और उसने अपनी क्या असमर्थता बताई? घटोत्कच कौन था और उसके क्रोध का क्या कारण था? छठे दिन के युद्ध का हाल संक्षेप में लिखें। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आपकी जो महाभारत वाली पूरक पुस्तक है उससे, तो इसको अच्छे से करिए। पत्र लेखन में देखिए कौन सा पत्र पूछा गया है। आपके क्षेत्र में कई दिनों से मच्छरों के कारण मलेरिया फैल रहा है, इसकी सूचना देते हुए नगर निगम अधिकारी को पत्र लिखिए। दिस इज़ इंपॉर्टेंट, ये वाला पत्र आप प्रैक्टिस करिएगा। या फिर ये वाला क्वेश्चन तो देखो बहुत ज़्यादा आता है, वेरी इंपॉर्टेंट कर लो, बार बार एग्जाम में आता है, तो इसको तो अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना है इसकी। जन्मदिन के अवसर पर एक सुंदर उपहार प्राप्त करने पर अपने पिताजी को धन्यवाद पत्र लिखिए। और संवाद लेखन देखिए विद्यार्थी और अध्यापक के बीच में संवाद लिखिए या फिर सब्जी वाला और ग्राहक के बीच की नोकझोंक में संवाद लिखिए। तो संवाद लेखन भी एग्जाम में आता है, इसको भी अच्छे से करिए। तो हम लोगों ने ये देखा sample paper Class7 का हिंदी का। तो पसंद आया है तो like share and subscribe. Thank you.